एक ही तरह के दो क्वेश्चन हैं, ऑलमोस्ट एक ही तरह के हैं। एक को अभी हम लोग सॉल्व करेंगे और दूसरा हम तुमको एक तरह से होमवर्क में देते हैं, उसको सॉल्व करने की कोशिश करना। नेक्स्ट वीडियो में उसका भी सॉल्यूशन हम बतलाएंगे तुमको। देखो क्वेश्चन कहता है कि root over forty five minus root over five, इसकी वैल्यू कितनी होगी। चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसी में कोई एक इसका आंसर होगा। देखो इसको हम लोग सॉल्व कैसे करेंगे। ये कहता है कि root over forty five minus root over five, ठीक है। थोड़ा सा तुम ध्यान दोगे तुम देख सकते हो कि इस फोर्टी फाइव को हम लोग ब्रेक कर सकते हैं। इसको हम लोग लिख सकते हैं फोर्टी फाइव को नाइन इंटू फाइव, ठीक है ना, लिख सकते हैं नाइन इंटू फाइव फोर्टी फाइव होता है, माइनस रूट फाइव ये वाला इसी तरह रहेगा। अब यहाँ देखो root over nine into five, इसको भी हम लोग थोड़ा सा ब्रेक करेंगे, इसको हम लोग अलग अलग लिख सकते हैं, root over nine root over five, ठीक है ना। ऐसा इसलिए है, यहाँ ध्यान दो, root over a into root over b ये होता है whole root a into b, ठीक है ना। इसका रिवर्स भी ट्रू होता है। तो हमने क्या किया है कि a into b nine into five है तो इसको हम लोग अलग अलग रूट में हमने लिख दिया है ना, root nine into root five minus ये वाला रूट फाइव इसी तरह रहेगा, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा, रूट नाइन थ्री होता है, थ्री ये रूट फाइव ऐसे ही रह जाएगा, माइनस ये तो शुरू से ऐसे ही रह रहा है माइनस फाइव। अब थोड़ा सा तुम यहीं पर ध्यान दोगे तो तुम समझ सकते हो कि three root five minus one root five, यहाँ पर वन होता है तो three root five minus one root five two root five इसका आंसर होगा। ये सिंपल है, ठीक है ना। यदि यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा है तो एक स्टेप तुम और इसमें ले सकते हो कि रूट फाइव को तुम कॉमन ले लो। रूट फाइव को यदि तुम कॉमन ले लोगे तो यहाँ पर बच गया ये थ्री, और यहाँ पे कितना बच गया, रूट फाइव बाहर आ रहा है तो वहाँ पर वन बच गया, ठीक है ना। ये वन हो जाएगा, ये वन इंटू रूट फाइव है, कितना हो गया ये root five into three minus one two, इसको हम लोग लिख सकते हैं टू रूट फाइव। यही इसका आंसर हुआ, यहाँ भी है और यहाँ भी है, ठीक है। इसका आंसर कौन सा है, डी, ये इसका आंसर सही हुआ। दूसरा जो क्वेश्चन है वो अभी हम बोर्ड पर लिखते हैं, उसका ऑप्शन लिख देते हैं, उसको तुम ट्राई कर, सॉल्व करने की कोशिश करना। वो क्वेश्चन है root over eighteen minus root over x, sorry root over eight, इसका आंसर कितना होगा। ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, root over fourteen, root ten, root six और रूट टू। इसको सॉल्व करने की कोशिश करो, नहीं होता है तो फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसको सॉल्यूशन लेंगे इसका।